हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो चलिए बच्चों, बहुत ही प्यारी सी एक कविता पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है मत बांटो इंसान को। तो बच्चों, प्रस्तुत कविता में कवि ने समाज में व्याप्त ऊंच नीच, धनी निर्धन आदि के भेदभाव को दूर कर समाज एवं जीवन को उन्नत बनाने की प्रेरणा दी है। तो आइए बिना विलंब के हम अपनी कविता आरंभ करते हैं। कविता की पंक्तियां यूं हैं कि मंदिर मस्जिद गिरजा घर ने बांट लिया भगवान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। अर्थात भगवान को भी बांट दिया गया है, मंदिर में, मस्जिद में, गिरजाघर में, धरती भी बांट दी गई है, लेकिन कम से कम इंसान को तो मत बांटो। अभी राह तो शुरू हुई है, अभी राह तो शुरू हुई है, मंजिल बैठी दूर है, उजियाला महलों में बंदी हर दीपक मजबूर है। उजियाला यानी कि उजाला, बंदी यानी कि बंद रहने वाला। तो अभी राह तो शुरू हुई है, अभी तो राह शुरू हुई है, मंजिल तो अभी बहुत दूर है। उजियाला महलों में बंद है, दीपक मजबूर है। अर्थात हम क्यों मजबूर हैं? अमीर गरीब की एक खाई कब दूर होगी? मिला न सूरज का संदेशा हर घाटी मैदान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। अर्थात अभी तो सूरज का संदेशा हर घाटी मैदान तक भी नहीं पहुंचा है, लेकिन धरती बांट दी गई, सागर बांट दिया गया, कम से कम इंसान को तो मत बांटो। अर्थात सब कुछ बट गया। अब भी हरी भरी धरती है, अब भी हरी भरी धरती है, ऊपर नील वितान है, पर ना प्यार हो तो जग सूना, जलता रेगिस्तान है। अर्थात ये धरती अभी भी हरी भरी है, ऊपर नीला आसमान है, लेकिन अगर प्यार नहीं तो ये रंगीन संसार भी सुनसान है, जैसे रेगिस्तान। अभी प्यार का जल देना है, अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चट्टान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। अभी तो हर प्यासी चट्टान को हमें क्या देना है? प्यार का जल। अर्थात इस विश्व में प्यार फैलाना है, इसीलिए धरती भी बांट दी गई, सागर भी बांट दिया गया, लेकिन इंसान को तो कम से कम मत बांटो। साथ उठे सब तो पहरा हो, साथ उठे तो सब पहरा हो, सूरज का हर द्वार पर, हर आंगन उदास का हक हो, खिलती हुई बहार पर। द्वार यानी कि दरवाजा।
यदि हम सब साथ उठें तो सब जगह पहरा है सूरज के द्वार पर, अर्थात सूरज का द्वार किसी के साथ ऊंच नीच का भेदभाव नहीं करता, वो हर दरवाजे पर अपनी रोशनी, अपना प्रकाश फैलाता है। तो फिर कोई आंगन उदास क्यों है? किसी भी आंगन को उदास होने का हक नहीं है। हर किसी को इस खिलती हुई बहार में आने का हक है। अर्थात जब प्रकृति ऊंच नीच का भेदभाव नहीं कर रही है तो और किसी को भी इसका हक नहीं है। रौंद न पाएगा फिर कोई, रौंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुस्कान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। अर्थात मौसम जो अपने साथ मुस्कुराहट लेकर आता है उसे तो कोई रौंद यानी कि कुचल नहीं पाएगा। रौंद का अर्थ होता है कुचलना, उसमें कुचलने की ताकत किसी में नहीं है क्योंकि वो तो प्रकृति द्वारा दिया गया है। तो हम इंसान कौन होते हैं? धरती और सागर को बांटने वाले। इंसान ने इंसान को बांट दिया, धरती को बांट दिया, सागर को बांट दिया, अर्थात इस पूरी धरती का बंटवारा कर दिया, सरहदें खींच दी गई और इंसान को इंसान से अलग कर दिया गया। अर्थात इस कविता का भाव यह है, कवि कहना चाहता है कि आखिर इंसान इस बात को कब समझेगा, कब समझेगा कि प्रकृति ने हमें सब कुछ समान भाव से दिया है। बांटने वाले हम कौन होते हैं? हमने सब कुछ बांट डाला, अब क्या बचा है हमारे पास? ईर्ष्या का भाव लिए हम सब जगह घूम रहे हैं, समानता का भाव कहीं खो चुका है। आखिर सच्चे अर्थों में हम मानवता का ज्ञान कब प्राप्त कर पाएंगे? कब जान पाएंगे हम कि परोपकार ही असली जीवन है, दूसरों के लिए निस्वार्थ भाव से जीना ही असली सुगंध है। तो बच्चों, इस कविता में जो निहित भाव है उसे आपने भरपूर जिया होगा और उसे जिए आप भी। अपनों के साथ समानता का व्यवहार करें, आसपास के माहौल को खुशनुमा बना के रखें और एक खूबसूरत जीवन जिएं। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।